nagpur नगर निगम कचरे से जैविक वर्मी कंपोस्ट का उत्पादन कर किचन गार्डन विकसित करने पर जोर दे रहा है। इसी के तहत शनिवार को धंतोली जोन अंतर्गत अरविंद सोसाइटी नरेंद्र नगर निवासी अजीत कुलकर्णी और सेवानिवृत्त उप जिलाधिकारी जाधव इन्होंने गीले कचरे से जैविक वर्मी कंपोस्ट तैयार कर किचन गार्डन विकसित किया है, जिसके चलते धंतोली जोन की ओर से सुयोग नगर गार्डन में सहायक आयुक्त किरण बगड़े की ओर से उनका सत्कार किया गया। अगर घर में गीला कचरा ज्यादा देर तक रखा जाए तो इससे दुर्गंध आती है। कुछ नागरिक क्षेत्र में खुले जगहों या मैदानों में कचरा फेंकते हैं। यह क्षेत्र में रहने वाले नागरिकों के स्वास्थ्य से जुड़े सवालों को उठाता है। हालांकि कुछ प्रबुद्ध नागरिकों ने उसी गीले कचरे से वर्मी कंपोस्ट बनाने की परियोजना शुरू की है, जो घर में जमा हो गया है। वर्मी कंपोस्ट परियोजना के लिए चार बाय दो फुट का बर्तन बनाया जाता है। इसे दो भागों में बांटा जाता है। उसके बाद 250 से 300 केचुए गमले में छोड़े जाते हैं। गीला कचरा गमले में डालने के बाद वे वर्मी कंपोस्ट बनाने लगते हैं। इस खाद का उपयोग हम अपने बगीचे में भी कर सकते हैं। विशेष रूप से यह क्षेत्र में कोई गंध नहीं फैलाता है। परियोजना रोग नियंत्रण के लिए उपयोगी है और नागरिक अपने घर में बड़ी मात्रा में उर्वरक और सब्जियां उगा रहे हैं। इस बर्तन में रसोई से बचा हुआ खाना, खराब हो चुके फल और सब्जियां जैसे खाद्य अपशिष्ट पदार्थ फेंके जाते हैं। वर्मी कंपोस्ट बनने में लगभग पाँच महीने का समय लगता है। खाद बनाते समय कुछ पदार्थ भी बनते हैं। इस तरल का उपयोग कीटनाशक के रूप में किया जा सकता है। सुयोग नगर पार्क में धंतोली अंचल द्वारा जन जागरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस मौके पर सेंटर फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट ने नागरिकों को कचरे के पृथक्करण के बारे में जानकारी दी। घर के गीले कचरे से जैविक वर्मी कंपोस्ट का उत्पादन कर किचन गार्डन विकसित करने की भी जानकारी दी गई। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ दिशा अटवा, BCN news nagpur.